महिला सुरक्षा के लिए बढ़ते कर्म और काम को हमेशा से याद किया जाता है, जिन्हें, जिनकी एक आवाज़ पर nirbhya squad आगे बढ़कर काम करती है और हर गति से महिलाओं की सुरक्षा के लिए कोई समय नहीं देखती, उसी को आगे बढ़ाने के लिए हमेशा एक योगदान रहा। नाम बताने के मोहताज नहीं है, लेकिन फिर भी Additional DCP हमारे साथ sunita meena जी हैं बातचीत के लिए, खास बात के लिए। महिला सुरक्षा हमेशा से आपके लिए अब से नहीं पहले से एक खास मुद्दा रहा, जिसके लिए आपने भरपूर कार्य किया और हमेशा से अब भी कार्य करते आ रहे हैं। आगे सुरक्षा के अंदर महिलाओं के लिए फ़ायदा भी मिला, काफ़ी ऐसे केस भी निकल के आए जिसके अंदर आपकी टीम वहाँ पहुँची और उनको उस, उस, उस स्थिति से बचाया गया। अब आगे की रणनीति के लिए, आगे के कार्य के लिए आप किस तरह का प्रयास कर रहे हैं जिसके अंदर और जो डेवलपमेंट हो रहे हैं और, और गति के साथ आप कार्य कर रहे हैं?
देखिए, nirbhya squad जो काम कर रही है महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए और बुजुर्गों की सुरक्षा के लिए, तो इसको और आगे बढ़ाने के लिए हम लोगों ने अपनी सादा वर्दी में हमारी nirbhya squad को तैनात किया है। बसों में भी, अपने बस स्टॉप्स के बाहर भी, स्कूलों के बाहर भी, जहां हम चला रहे हैं ऑपरेशन रोमियो, यानी कि मनचलों के खिलाफ बहुत ही ज़्यादा कठोर कार्रवाई। जितने भी असामाजिक तत्व हैं उन्हें हम सलाखों के पीछे डाल रहे हैं। ये बहुत बड़ी सच्चाई है कि मेरे देश में 99% पुरुष बहुत अच्छे हैं, मात्र 1% ऐसे असामाजिक तत्व हैं जिन्होंने खामखा पुरुष जाति को बदनाम कर रखा है। तो उन्हें अंदर डालने का काम जो nirbhya squad कर रही है, मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि अब तक निर्भया ने 10,000 मनचलों को सलाखों के पीछे डाला है। साथ ही हम लोग काम कर रहे हैं जन जागरूकता का भी, यानी कि कानून के प्रति अवेयरनेस फैलाने का भी और समाज के अंदर एक नई जागृति लाने का भी। तो इन सब के लिए हमने अभी तक 5 लाख महिलाओं तक अपनी पहुंच बनाई है, उन्हें कानून के प्रति जागृत किया है। साथ ही हम लोग सेल्फ डिफेंस भी सिखा रहे हैं, वो भी बिल्कुल मुफ्त। तो हम लोग घर घर जाकर सेल्फ डिफेंस सिखा रहे हैं। अगर कहीं भी हमें 28 से या 30 महिलाओं का कोई ग्रुप या बच्चियों का ग्रुप मिलता है और आप हमें, अगर आप हमारे 100 नंबर पर भी कॉल करते हैं, हमें 1090 पर भी कॉल करते हैं, तो हमारी master trainer free of cost आपको वहाँ आकर सेल्फ डिफेंस सिखाएगी, वो भी बिल्कुल फ्री, और सर्टिफिकेट भी हम आपको देंगे। तो ये ज़रूर आपको इस योजना का फ़ायदा लेना चाहिए, क्योंकि अब तक 1,40,000 बच्चियों को जयपुर में हम लोग सेल्फ डिफेंस सिखा सके, सिखा चुके हैं। तो आप पीछे क्यों रहें, क्योंकि वो सब बच्चियां अब तैयार हो गई हैं मुंह तोड़ जवाब देने के लिए उन मनचलों को। और जितने भी हमारा पूरा जयपुर शहर में हम लोगों ने सर्वे किया है, उस सर्वे के तहत हमने 235 ऐसे हॉटस्पॉट चयनित किए हैं जहां पर कभी या तो कभी कोई घटनाक्रम हुआ है, छेड़खानी हुई है, या वहां पर इस तरीके की कोई ना कोई घटनाक्रम होने की संभावना है, यानी कि महिलाओं की भीड़ ज़्यादा रहती है, कोई मार्केट प्लेस है या फिर बिल्कुल सुनसान जगह है, यानी कि अंधेरा कहीं अगर इत्यादि कहीं है, तो ऐसी जगह पर अगर किसी बच्चे के साथ कुछ घटित ना हो जाए, उन जगह को हमने चिन्हित किया है, थानों के द्वारा चिन्हित कराया है और अपनी nirbhya squad को वर्दी में और सादा वर्दी में हमने तैनात किया है। साथ ही सादा वर्दी में जो निर्भया हमने तैनात किए, उन्हें हमने अपने बॉडी वॉर्म कैमरे और बटन वाले कैमरे भी हम लोग उनको प्रोवाइड करा रहे हैं, ताकि वो जिस व्यक्ति के पास जाए, उनका जिन पे वो खबर, जिनके वो निगरानी रख रही है, उनको बाद में हम लोग सजा भी दिला सकें। तो इसके साथ ही अब एक जो नया हमने कंसेप्ट और शुरू किया है वो है कि जितने भी मॉल हैं, जितने भी ऐसी जगह हैं जहाँ पर कि होटल्स वगैरह इत्यादि हैं, जहाँ महिलाएँ बच्चियाँ कपड़े इत्यादि चेंज करती हैं, चेंजिंग रूम है, तो वहाँ किसी भी प्रकार का कोई उनका स्पाई कैमरे से फोटो या वीडियो ना निकाले। तो उनके लिए भी अब हमने डेकोई ऑपरेशन शुरू किया है। जगह जगह जाकर हम लोग चेकिंग कर रहे हैं और जहाँ पर इस तरीके का कहीं अगर कोई मामला हमको पाया जाता है तो हम लोग मुकदमा दर्ज करवा रहे हैं, कार्रवाई करवा रहे हैं।
बखूबी मेहनत तो हो रही है, लेकिन अभी जो है कुछ मामले ऐसे आ रहे हैं जहाँ पर चिन्हित जगहों पर कि जो या तो छूट रही हैं या फिर कुछ ऐसे बिंदु जिसकी वजह से क्राइम रेशियो जाहिर सी बात है कि बढ़ ही रहा है लगातार। तो ऐसे कौन से बिंदु रह गए हैं जिनके ऊपर कार्य करना अभी बकाया है, बाकी है, जिसकी वजह से जो क्राइम रेशियो है राजस्थान का जो लगातार बढ़ रहा है वो कम हो सके?
निश्चित रूप से क्राइम को कंट्रोल करने के लिए पुलिस के साथ साथ समाज का सहायता लेना भी बहुत ज़रूरत है, आपकी सबकी सहयोग लेने की भी बहुत ज़रूरत है। और हमने ये देखा है कि जो क्राइम कर रहे हैं उसका पैटर्न का अध्ययन करना भी ज़रूरी है। तो हमने उस पैटर्न का अध्ययन किया तो हमने ये देखा कि 18 साल से 35 साल के युवा वर्ग जो है इस प्रकार के क्राइम में ज़्यादा लिप्त पाए गए। तो इस युवा वर्ग को एक सही दिशा और दशा देने की ज़रूरत है और इसी वजह से हम लोग हर कॉलेज, स्कूल इत्यादि में भी जा रहे हैं ताकि बचपन से ही उन्हें सिखाया जा सके कि नारी का सम्मान भी बहुत ज़रूरी है। तो नैतिकता का कहीं ना कहीं उनके अंदर समावेश हो, उन्हें ज्ञान हो, साथ ही उन्हें जो संशोधन हुए हैं हमारे कानूनों में उसके बारे में भी जानकारी दे रहे हैं, क्योंकि हमने ये देखा है कि अधिकांश युवाओं को पता ही नहीं है कि ये कानून भी हैं और इसके तहत आपको कहीं ना कहीं सजा भी हो सकती है। तो अब जब इन चीज़ों के बारे में जानकारी हो रही है तो कुछ हद तक कंट्रोल इस पर हो रहा है। साथ ही अब जब हम देख रहे हैं चूंकि ज़माना मोबाइल का हो रहा है, ज़माना है नेट का, तो कहीं ना कहीं साइबर क्राइम भी, साइबर फ्रॉड भी और बच्चियों के ऊपर भी कहीं ना कहीं साइबर से पीछा करना, यानी कि इंटरनेट के जरिए पीछा करना, Facebook पे ट्रोल वगैरह इत्यादि करना, ये कंप्लेंट्स भी, यानी कि कुछ टेक्निकल जो चीज़ें हैं वो भी बहुत ज़्यादा सामने आ रही हैं। तो उसके लिए भी हम लोगों ने अपनी पुलिस को एक नया रूप दिया है, उन्हें टेक्निकल हम लोग जानकारी दे रहे हैं, उनकी ट्रेनिंग करा रहे हैं। और आपको जानकर अच्छा लगेगा कि पूरे राजस्थान में हमने अपने साइबर थाने अब चालू कर दिए हैं हर जिला लेवल पर, ताकि महिलाओं को भी इस तरीके की अगर कोई साइबर फ्रॉड उनके साथ होता है तो तुरंत मदद मिल सके। तो बहुत ही शानदार काम अब चल रहा है, न केवल महिलाओं की सुरक्षा के लिए बल्कि हर व्यक्ति की सुरक्षा के लिए। ज़रूरत है आपको हमारी योजनाओं के बारे में जानकारी लेते रहने का और अपडेट होते रहने का। तो इसलिए हमारी जयपुर की जो पुलिस की website है, आप उससे अपडेट होते रहें। राजस्थान पुलिस की website है, उससे भी आप अपडेट होते रहें। कई सारी योजनाएँ केवल आपके लिए बनी है, परंतु आपको उसका पता नहीं है। आप लोग हमारी सुरक्षा सखियाँ भी बन सकती हैं। यानी जितने भी जयपुर के अंदर हमने अभी चार हज़ार महिलाओं को सुरक्षा सखियाँ बनाया है और सुरक्षा सखियों का हमारा मेन मतलब यही है कि हर वो महिला जो एक सामान्य महिला है, वो हम मोहल्ला स्तर पर इस तरीके की ये कमेटियाँ बना रहे हैं कि आपकी कोई हो सकता है प्रॉब्लम नहीं हो, लेकिन आपके आसपास ऐसी कोई महिला हो जिसके पास अपनी परेशानी है, लेकिन वो हमें कहने में हिचक रही है, बता नहीं पा रही है, तो उसकी समस्या अगर आप हमें बताएँगे तो पुलिस की और जनता की जो बीच की खाई है वो कहीं ना कहीं दूर होगी और उसकी हर समस्या का समाधान होगा। यानी हम जड़ तक जाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि क्राइम को जड़ से ख़त्म किया जा सके। अब ज़रूरत है इन सारी योजनाओं के बारे में आप जानकारी लेवे भी और इसका आगे सर्कुलेशन भी करें, यानी कि जिनको भी ये समझ में आ रही है मेरी योजनाएँ, उनको ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप पे या सोशल मीडिया पे वायरल करें। आप हमारे हेल्पलाइन नंबर 1090 पर कोई भी महिला संबंधी मामले हैं उनकी कंप्लेंट कर सकते हैं। आपको घर बैठे मदद मिलेगी पुलिस की, यानी कि आपको पुलिस स्टेशन पे जाने की ज़रूरत नहीं है। महिला ही महिला ऑफिसर ही आपकी कंप्लेंट को सुनेगी और जब तक आपकी समस्या का जड़ से समाधान नहीं हो जाएगा तब तक वो लगातार आपसे बात करती रहेगी। यानी कितनी अच्छी योजना है, थाने पे जाने की ज़रूरत भी नहीं है। और इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपकी पहचान गोपनीय रखी जाएगी, हम किसी को नहीं बताएँगे कि कंप्लेंट किसने की है। तो यानी कि घर बैठे आपकी हर समस्या का समाधान हो रहा है, तो अब डर किसका है? क्योंकि जो डर गया वो मर गया। आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, अब आपको ज़रूरत है अपनी शर्तों पे जीतना है, अपने जीने की। और इसके लिए राजस्थान पुलिस कल भी आपके साथ थी, आज भी आपके साथ है और हमेशा आपके साथ रहेगी।
नशा जो है सबसे बड़ा एक जो इन ऐसे क्राइम का एक बड़ा कारण रहा है और क्राइम के रेशो के बढ़ने के पीछे भी नशे का एक अहम योगदान रहा है। आजकल की युवा जनरेशन जो तकरीबन 16-17 साल की उम्र में जहाँ पर बच्चा प्रोग्रेस करता है और अपनी दिशा को चुनता है, वहाँ पर वो ऐसी दिशा में जा रहा है जहाँ उसको नहीं जाना चाहिए और इसी का कारण होता है कि जिसके कारण ऐसे क्राइम रेशो और रेप जैसे मामले सामने आते हैं। तो इसके ऊपर भी कंट्रोल करना एक अहम जिम्मेदारी बनती है।
बिल्कुल आपका कहना बिल्कुल जायज़ है कि जो नशा है उसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा कंट्रोल करने की ज़रूरत है। और ये निश्चित रूप से जो इस तरीके के गलत काम करते हैं, ये लोग टारगेट करते हैं उन छोटे बच्चों को जो स्कूलों के बाहर इत्यादि ये जाकर कहीं ना कहीं पुड़िया बेचने का इस तरीके के कार्य करते हैं, ताकि पहले तो ये बच्चे को लालच देते हैं ताकि बच्चा उनसे कहीं ना कहीं जुड़ जाए, उसके बाद में उसको लगातार ब्लैकमेल भी करते हैं, परेशान भी करता है और कहीं ना कहीं बच्चा इसलिए क्राइम करता है। तो बच्चा भी क्राइम कर रहा है और वो व्यक्ति जो उसको नशाखोरी करवा रहा है वो भी क्राइम कर रहा है और इसकी वजह से और भी ज़्यादा क्राइम होते हैं। ये बहुत बड़ी सच्चाई है कि नशा एक क्राइम के पीछे बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। इसीलिए हमने चालू किया है ऑपरेशन क्लीन स्वीप। इसके तहत हम लोग बहुत तेजी से इस नशा के जो कारोबार को इसको ख़त्म करने में लग रहे हैं और इसके प्रति हमने जीरो टॉलरेंस रखी है कि कहीं भी किसी भी जगह पर अगर नशा करता हुआ कोई बच्चा मिलता है तो हम लोग उससे पूरी चैन को पता करवाते हैं। साथ ही हमने हमारी डीएसटी और सीएसटी यानी कि डिस्ट्रिक्ट स्पेशल जो टीम है उसका निर्माण किया है और इसी के साथ ही हमने सीएसटी हमारी जो क्राइम की जो स्पेशल टीम है पूरी क्राइम की कमिश्नरेट लेवल पे उसका निर्माण किया है, जिसमें हमने बहुत अपने होनहार ऑफिसर्स रखे हैं। ये सादा वर्दी में लगातार चक्कर लगाते हैं, सभी जगह चेक कर रहे हैं और जहां इनको नॉलेज में मिलता है कि यहाँ नशाखोरी हो रही है या नशा का व्यापार हो रहा है, वहीं पर ही वो बहुत धड़ल्ले से कार्रवाई कर रहे हैं। आपको ये बहुत अच्छा लगेगा कि इस अभी तक जयपुर के अंदर बहुत ही बेहतरीन कार्रवाई इन नशा कारोबारियों के खिलाफ हुई है, हुक्का बार्स के खिलाफ हुई है और इसके अंदर हमारा वास्तव में जीरो टॉलरेंस है, जो राजस्थान पुलिस के लिए फख्र की बात है कि हम नशे को जड़ से समाप्त करने के लिए दिल से लगे हुए हैं।
किसी भी कारणवश से अगर मैडम किसी अपराध में फंस जाए, कोई महिला कहीं रह जाए या फिर कोई भी ऐसी आपत्ति आ जाए जिसके कारण वहाँ से निकलना मुश्किल हो, तो वो आपसे संपर्क कैसे करे?
अगर कोई भी परेशानी आपको है किसी भी महिला को, तो वो हमसे तुरंत संपर्क कर सकती है हमारे हेल्पलाइन नंबर पे। और हमारा हेल्पलाइन नंबर 100 नंबर आप सभी को पता है। अब हमारा एक और इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर है और वो है 112, 112। तो जिसके पास है 112 तो कौन क्या बिगाड़ लेगा हमारा, ये आप जरूर ध्यान रखिएगा। 112 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। साथ ही महिला गरिमा हेल्पलाइन नंबर है हमारी 1090, इस पर आप कॉल करेंगे तो आपकी जो पहचान इसको गोपनीय रखा जाएगा, आपको पुलिस स्टेशन पे जाने की जरूरत नहीं होगी और महिला ऑफिसर ही आपकी बात को सुनेगी और जब तक आपकी बात का जड़ से समाधान नहीं होता तब तक वो आपसे बात करती रहेगी। इसके अतिरिक्त हमारी व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर भी है जिस पर कि आप बात भी कर सकते हैं। साथ ही कोई वीडियो या कहीं भी कहीं कुछ क्राइम हो रहा है तो उसका फोटो भी खींचकर हमको भेज सकते हैं। वो नंबर है महिलाओं के लिए eight seven six four eight six eight two double zero, इस पर आप कॉल कर सकते हैं। दूसरा नंबर है हमारा seven three double zero three six three six three six, number अभी नीचे फ्लैश हो रहे हैं। साथ ही आप हमारे महिला बाल अधिकारिता विभाग का हमारा एक नंबर है महिलाओं के लिए, उस पर भी आप अपनी कंप्लेंट को नोट करा सकते हैं। वो नंबर है 181, इस पर भी बात करके आप आपकी समस्याओं को अवगत करा सकते हैं। और जितनी भी बच्चियां हैं मैं उन्हें कहना चाहूँगी कि अभी हाल ही में हमारी राज्य सरकार ने एक ऐप लॉन्च किया है और वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है और वो आप लोगों को जरूर अपने मोबाइल में रखना चाहिए और उसका नाम है आई शक्ति ऐप, जिसके द्वारा आपकी लोकेशन को आपके माँ बाप या आपके गार्जियंस या जो भी शुभचिंतक हैं वो आपको चेक कर सकते हैं, ट्रैक कर सकते हैं और आपके जब भी ज़रूरत हो वो आपको मदद पहुंचा सकते हैं। तो इस आई शक्ति ऐप को आप भी डाउनलोड कीजिए और लोगों को भी डाउनलोड कराइए, ये बिल्कुल निःशुल्क है। और इसके अलावा हमारा एक और ऐप है और वो है राजकॉप ऐप, उसमें भी हमने आपको एक आपको ये पैनिक बटन जो है दिया हुआ है महिला शक्ति के लिए।
और बुजुर्गों के लिए खासतौर पर हमने राजकॉप ऐप पे व्यवस्था की है संबल योजना के तहत कि कहीं भी अगर एकल बुजुर्ग रहता है तो वो अपना इसके अंदर अपना नंबर जो है फीड कराए और चार पाँच नंबर, पाँच नंबर और अपने शुभचिंतकों के फीड कराए। एक हमारा एसएचओ का नंबर भी इसमें फीड होगा ताकि जब भी कभी आपको कोई भी प्रकार की इमरजेंसी यानी मेडिकल इमरजेंसी है या कोई भी इमरजेंसी है तो हमारी पुलिस आकर आपको तुरंत मदद दे सके। निर्भया भी आपको गोद ले रखी है और हर पंद्रह दिन में आपसे आकर मिलती है ताकि आपकी समस्या का समाधान कर सके। तो बुजुर्गों के लिए और युवाओं के लिए और बच्चियों के लिए बहुत ही बेहतरीन योजना है। साथ ही मैं कहना चाहूँगी कि अब साइबर फ्रॉड बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, इसके लिए हमारी हेल्पलाइन नंबर आप जरूर याद रखें और वो नंबर है 1930। हर आदमी 1920 होता है, आपको याद रखना है 1930। अगर 24 घंटे में आप हमें 1930 पर कॉल करते हैं तो आपका अगर कोई भी पैसा जो है वो गलती से, आपकी गलती से या किसी और की वजह से ट्रांसफ़र हो गया है तो उस ट्रांजैक्शन को हम रोक सकते हैं। आपका वापस 24 आवर्स में जो पैसा वापस हम ला सकते हैं, लेकिन ज़रूरत है 24 आवर्स में आप हमें कॉल करें। उसके बाद आप हमारे थाने में या आरबीआई की वेबसाइट इत्यादि पे जो भी कार्रवाई होती है वो आप करें, लेकिन 24 आवर्स में 1930 पर कॉल करने पर आपको साइबर फ्रॉड से जो होने वाली परेशानी है उससे हम छुटकारा दिला सकते हैं, आपकी मदद कर सकते हैं। और जो भी मुझे देख रहे सुन रहे हैं उन सभी दर्शकों से मैं कहना चाहूँगी कि प्लीज़ हमारी हेल्पलाइन का आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार प्रसार करें, क्योंकि हम अपना बेहतर करें तो क्या फ़र्क पड़ता है, हम अपना बेहतर करें तो क्या फ़र्क पड़ता है, पर हम किसी और का बेहतर करें तो बहुत फ़र्क पड़ता है। तो प्लीज़ इन नंबर्स को, इन हेल्पलाइंस को अपने साथियों को, अपने लोगों को ज़रूर बताएं ताकि जब भी विपरीत परिस्थितियाँ हों तो वो इसकी मदद ले सकें।
बिल्कुल, तो ये थे हमारे साथ Additional DCP sunita meena जी। बिल्कुल जाहिर सी बात है, अगर कार्य अगर अच्छा किया हो तो उसका गुणगान भी करना चाहिए और उसको लोगों को भी बताना चाहिए। तो उसी तरीके से जिस, जिस तरह की योजनाएं अब आ रही है निकल कर, जिससे फ़ायदा मिल सकता है महिलाओं की सुरक्षाओं के अंदर, महिला सुरक्षा रह सकती है, जिसमें आपकी बहन बेटी, आपके परिवार से किसी को सुरक्षा मिल सकती है जो उस ऐसे अपराध से बचकर आ सकता है कि क्योंकि nirbhya squad है जो आज के दिन कार्य कर रही है, वो वाकई जो तारीफ योग्य है। तो इसके लिए सबको बताना भी चाहिए और इसके लिए सहयोग भी करना चाहिए, राजस्थान पुलिस का भी सहयोग करना चाहिए। तो हम भी इसके, इसको शेयर करते हैं, आपको बताते हैं, उम्मीद करते हैं कि आप इसको आगे शेयर करेंगे। मेरे सहयोगी पवन शर्मा के साथ मैं दीपक कुमावत, Navtej TV, jaipur.
देश और दुनिया की हर बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें Navtej TV और पल पल के अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
क्योंकि आपकी खबरों का भरोसेमंद साथी है Navtej TV.